मेडम जी, ओ मेडम जी, एक दस रुपए दो ना, बगवान आपको SP बनाएगा, DSP बनाएगा दिखी नहीं रहा तुझे, मेडम जी सो रहा है, लिश्टब नहीं करना, चल, आगे चल साब, जो सोएगा, वो अनमोल चीज़ खोएगा अनमोल चीज़? अनमोल चीज़ ऐसी क्या है तुमारे पास है? पहले आप मेडम जी को उठाओ, फिर मैं बताती हूँ मम्मी जी, ओ मम्मी जी, उठ जाओ, मैं आपके लिए अनमोल तूनमोल चीज़ है रहे? बिकमा कहीं का, सोने भी नहीं देता मेडम जी, दस रुपए दो ना, बगवान आपको एसपी बनाएगा, डीएसपी बनाएगा चल बागयाँ से, छुटे नहीं है मेडम जी, खुले तो मैं कर दूँगी, कितने पैसे हैं आपके पास? अरे मम्मी जी के पास कभी पैसे होते ही नहीं क्या आपक्वास कर रहे हो? मम्मी जी, मैं ऐसे कह रहा था, कि पैसे तो वो होते हैं अठनी, चमनी, दो पैसे, चार पैसे, पचिस पैसे, दस पैसे, वो होते हैं आप तो नोट रखती हैं, नोट है मैडम जी, दस रुपए दो ना, बगवान आपका बला करेगा और तु मुझे एक बात बता, तो इतना हट्टा-कट्टा एक कामदाम नहीं कर सकता? मैडम जी, एक बात कहूँ, अगर आप मारोगी नहीं तो नहीं मारोगी, बताओ क्या कहना है आप कितनी सुंदर हो चोटू, जा एक चाय लेकर आ कहो क्या कहना आगे? आप कितनी स्मार्ट, क्यूट हो चोटू, चाय के साथ एक समोसा भी लाना मैडम जी, आप मेरा कहना मानो, तो बॉम्बे चले जाओ आप सूपर स्टार हीरोईन बन सकते हो चोटू, चाय समोसे के साथ रसगुले भी ले आना मैडम जी, अब दस उर्पए दो ना अरे पांस ओर पे रख और बॉम्बे आना मेरे बंगले में दस उर्पए दोंगे पूरे और एक बात ओर सुन सारी मुवी देखना मेरी मैडम जी, अब मैं चलती हूँ मैडम जी, एक बात का ध्यान रखना बॉम्बे में ध्यान से रहना और हाँ, एक बात ओर अगर आपको सुबास गई के नंबर चाहिए तो मैं दूं क्या आप है न, वहाँ सुबास गई को मेरा नाम बता देना आपको फिल्मे मिलेंगी और वैसे क्या नाम है तुमारा मेरा नाम है मट्रू नो टंकी और तुम सुबास गई को जानते हो हाँ मैडम जी मैं भी बॉम्बे हीरो बनने गई थी हीरो तो बनी नहीं बिखारी जुरूर बन गई